So hello friends, welcome back to amazing vlog. तो आज मेरे सामने खड़ी है creta 2023। इसमें क्या कुछ update हुआ है उसके बारे में आज मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं फुल वीडियो को। उससे पहले मैं आपको एक बार की दिखाना चाहता हूं कि कुछ इस तरीके की है, फ्लिप की इसके अंदर मिल जाती है, लॉक अनलॉक और ये बूट के लिए मिल जाएगा। ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा डिमांड में आने लग गई है और बहुत ही ज़्यादा इंडियंस के बीच में पसंद करने वाली गाड़ी है जिसका नाम क्रेटा है। ये EX variant है और क्या कुछ गाड़ी के अंदर चीज़ें मिल जाती है वो सारी चीज़ों के बारे में आज मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं फुल वीडियो को। सो जी स्टार्ट करते हैं फ्रंट ग्रिल से। तो इस ग्रिल की बात करते हैं। ओवरऑल ग्रिल कुछ आपको मैट ब्लैक कलर में मिलेगी, ऊपर से सिल्वर का एसेंस मिल जाएगा, कुछ इस तरीके का ग्रिल मिलेगा। हेडलाइट की बात करते हैं, यहाँ आपको DRLs मिल जाती हैं। वैसे ये पार्किंग लाइट इसे बोलते हैं। ये नॉर्मल पतली वाली मिलती है, जो आप नॉर्मल बड़ी वो वाली क्रेटा देखेंगे आप टॉप एंड मॉडल वाली, तो उसमें जो चौड़ी पट्टी इसके अंदर मिलती है, बाकी इसमें पतली पतली मिलती है, ये भी अच्छी लगती है देखने में। ये आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाता है हेलोजन सेटअप में, और नीचे आपको इंडिकेटर मिल जाता है, साइड में विंगलेट और कुछ इस तरीके का ओवरऑल लुक। ग्रिल पे बड़ा सा Hyundai का लोगो, नंबर प्लेट की प्लेसमेंट, नीचे स्किड प्लेट, ग्रिल मैसिव है और ओवरऑल लुक गाड़ी की कुछ इस तरीके की आ रही है। आगे की व्हील्स की बात करते हैं तो ये आपको जो व्हील्स मिलते हैं 205 65 R 16 inches के ये स्टील रिम मिल जाते हैं विद कवर। ये EX variant है तो जो इसका ओवरऑल गाड़ी का जो रिम है आपको फुल्ली ब्लैक कलर के मिलता है और इसके ऊपर से अलग से एक व्हील कवर मिल जाता है और एक पतली पतली जो इस पर क्लाइडिंग वो मिल जाती है। बाकी अगर आप इसके ORVMs की बात करते हैं तो फेंडर पे इंडिकेटर ना मिलके ORVMs में मिलते हैं। ये आपको LED मिलता है। बेस से एक ऊपर वाला वेरिएंट है, काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। इसमें जो जो चीज़ें आने लग गई है, हो सकता है आपको ग्रैंड विटारा से ध्यान ये भटका सकती है। तो एक बार आपको दिखा देता हूँ क्या कुछ चीज़ें मिलती है। ये आपको ORVMs मिलते हैं, फोल्ड आपको ऐसे ही करना पड़ेगा और जस्ट आप इलेक्ट्रॉनिक कर सकते हैं। बाकी विंडशील्ड कुछ इस तरीके की मिल जाएगी और बॉडी कलर आपको हैंडल मिल जाएगा, देख सकते हैं कुछ इस तरीके का। गाड़ी का ओवरऑल लुक कुछ इस तरीके का है। शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा और ये स्पॉइलर इधर आपको मिल जाएगा, आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगी और high mount stop lamp Hyundai के लोगों के जस्ट ऊपर ही मिल जाएगा। क्रेटा की प्लेसमेंट और जस्ट यहाँ आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगा। और नीचे आप देखेंगे तो ये आपको रिवर्स लैंप मिल जाएगा, नीचे स्किड प्लेट भी मिल जाएगी और पीछे एज सच वाइपर नहीं है, डिफॉगर भी नहीं है। गाड़ी का ओवरऑल लुक कुछ इस तरीके का है और अपडेट्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको ज़्यादा अपडेट पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन अपडेट ये है गाड़ी के जो पीछे वाले पहिए हैं उसमें भी डिस्क ब्रेक मिल गया है। अभी आपको SX में ही मिलता था चारों में डिस्क ब्रेक, लेकिन आपको अब EX variant से भी डिस्क ब्रेक मिलना शुरू हो गया है। बाकी इसका Engine भी चेंज हुआ है। Engine अभी जो हमारे नए नॉर्म्स के अकॉर्डिंग Engine इसका हो गया है, यानी कि जो हमारे नए नॉर्म्स आ रहे हैं जिसमें हमारे जो एथेनॉल ब्लेंडिंग हो रही है उससे भी जो हमारा जो ये वाला Engine है क्रेटा का 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड, ये सपोर्ट करेगा। जैसे अभी मैंने एक रिसेंटली वीडियो बनाई थी वेन्यू के ऊपर, वो भी नई अपडेटेड वाली थी, तो यही कुछ था। ये भी अपडेट हो गया इसका Engine पहले से ज़्यादा टॉर्की हो गया है, पहले से ज़्यादा पैपी हो गया है, और जो हल्का सा ट्यून Engine होता है वो ट्यून हो चुका है, है ना। और अगर इसके ओवरऑल लुक्स की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके का ओवरऑल लुक मिलता है। पीछे भी आपको अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको पतली क्लेडिंग मिल जाती है, नीचे जस्ट इसी के नीचे हेलोजन सेटअप में आपको ओवरऑल ब्रेक लाइट मिल जाती है, जस्ट इसी के नीचे इंडिकेटर का प्लेसमेंट मिल जाता है। गाड़ी काफ़ी शानदार लगती है देखने में और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छी खासी है। एक बार इसकी मैं आपको एक बार डायमेंशन बताने की कोशिश करूँगा। तो जी डायमेंशन की बात करते हैं, 4300 mm की इसके अंदर लेंथ मिल जाती है। अगर आप इसकी ओवरऑल वृत्त की बात करते हैं तो 1719 mm की इसके अंदर वृत्त मिल जाती है। अगर आप इसकी हाइट की बात करते हैं तो 1620 mm की इसके अंदर हाइट मिल जाती है। तो ये कुछ इसका ओवरऑल आपको डायमेंशन मिल जाता है। गाड़ी डायमेंशन वाइज काफ़ी बड़ी है, कहीं से आपको ऐसा फ़र्क नहीं लगेगा कि गाड़ी आपको छोटी लग रही है, क्योंकि क्रेटा अपने आप में काफ़ी बड़ी गाड़ी है और इंडियंस के बीच में काफ़ी पसंद करने वाली गाड़ी है। तो स्पेस वाइज गाड़ी के अंदर कोई कमी नहीं है। अब स्टार्ट करते हैं आगे। जी ये हो गई बाहर की बात, और बाहर से ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। आपको मैंने बताया 4 डिस्क ब्रेक इसके अंदर ऐड ऑन हो गए हैं 2023 वाली क्रेटा में। और अब चलते हैं इंटीरियर में। इंटीरियर में क्या कुछ खास मिलता है, गाड़ी को अनलॉक आपको मैनुअली ही करना पड़ेगा। आप देखेंगे कुछ इस तरीके से फ्लिप की कुछ इस तरीके की मिल जाएगी। सो जी बात करते हैं ओवरऑल इंटीरियर की, तो एक बार डोर ट्रिम आपको दिखाना चाहूँगा। इंटीरियर में भी कुछ चीज़ें चेंज हुई है, वो आपको धीरे धीरे फुल वीडियो में आपको बताऊँगा ऑन रोड प्राइस के साथ। तो जी ये कुछ ओवरऑल लुक्स मिलता है इसके अंदर, और ये डुअल टोन में प्रॉपर मिल जाएगा। चारों पावर विंडो, लॉक अनलॉक के लिए यहाँ आपको ORVM से रिलेटेड कंट्रोल्स और कुछ इस तरीके की गाड़ी लुक करती है। बाकी अभी चलते हैं इंटीरियर में। इसके अंदर एयरबैग भी ऐड हो चुके हैं। एयरबैग कितने ऐड हुए हैं? 6 एयरबैग इसके अंदर ऐड हो चुके हैं। और अगर आप इसके ओवरऑल म्यूजिक सिस्टम की कंट्रोल्स की बात करते हैं तो साइड में आपको ओवरऑल फिजिकल बटन मिल जाते हैं विद रोटेटर नॉब। और मैं जस्ट इसको एक बार म्यूट कर देता हूँ और कुछ इस तरीके का ओवरऑल लुक मिलता है। क्रेटा जो 2024 में आने वाली है उसका म्यूजिक सिस्टम कुछ इसी तरीके का है। अभी जो हमारी आती थी वो 10 इंची वाली मिलती थी, ये 8 इंची वाली अभी आपको 2024 में भी मिलेगी मे बी। और इसके अंदर मैनुअल एसी मिल जाता है, ये आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है। जस्ट इसी के आगे देखते हैं तो यहाँ आपको टाइप सी नहीं इसके अंदर मिलता, 12 वाट का सॉकेट मिल जाएगा, USB मिल जाएगा और चार्जिंग के लिए अलग से सॉकेट मिल जाएगा। बाकी यहाँ कुछ स्पेस मिल जाता है और यहाँ कुछ ऐसा बटन नहीं है। यहाँ आपको कप होल्डर्स मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक मिल जाता है, सॉफ्ट में आपको ये आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है। अगर आप इसके ओवरऑल डेप्थ की बात करते हैं तो डेप्थ काफ़ी अच्छी खासी गई हुई है, आप देखेंगे काफ़ी अच्छी खासी डेप्थ गई हुई है, तो डेप्थ में आपको कोई कमी नहीं होने वाली है। बाकी अगर आप इसके ओवरऑल इसकी बात करते हैं तो ये आपको कूल्ड नहीं मिलता, ग्लव बॉक्स आपको नॉर्मली मिलता है। और ओवरऑल लुक कुछ इस तरीके की आती है गाड़ी की। हेड यूनिट की बात करते हैं, यहाँ हेलोजन सेटअप में लाइट्स मिल जाती है, यहाँ आपको सन ग्लास होल्डर भी मिल जाता है। अंदर काफ़ी अच्छी खासी कुशनिंग हो रखी है। बाकी ये कुछ बटन्स मिल जाते हैं। और IRVM अगर आप देखेंगे तो IRVM आपको नॉर्मल मैनुअली मिलता है। इसकी बात करते हैं, यहाँ आपको टिकट होल्डर भी मिल जाता है। अगर आप देखें, फोकस कैमरा क्यों नहीं कर रहा है भाई, अभी कर रहा है, हाँ अभी कर रहा है। यहाँ आपको ओवरऑल ना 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 ना, हाँ यहाँ आपको ओवरऑल टिकट होल्डर भी मिल जाता है। अगर आप इसकी बात करते हैं, यहाँ आपको वैनिटी मिरर भी मिल जाता है कुछ इस तरीके का। आगे रिफ्लेक्शन काफ़ी ज़्यादा तगड़ी आ रही है ना, इस वजह से ये जो कैमरा है ना जस्टिफिकेशन नहीं कर पा रहा है इस वजह से। और ये देखेंगे हल्का फुल्का ना जो ग्रेन्स आती है, हल्के फुल्के ग्रेन्स आ रहे हैं, है ना। चलते हैं पीछे, फटाफट से बात करता हूँ ओवरऑल पीछे के स्पेस के बारे में। पीछे की स्पेस की बात करते हैं तो एकदम सेम ही ओवरऑल मिलता है। फैब्रिक सीटें मिल जाएगी वाइट और ब्लैक थीम में, या कहें बेज और ब्लैक थीम में। बाकी एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो आगे वाले जो दो हेडरेस्ट हैं एडजस्ट होते हैं, पीछे वाले नहीं होते। 60-40 का भी फंक्शन इसके अंदर ओवरऑल मिल जाता है। आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके के 60-40 का फंक्शन मिल जाता है। और जस्ट पीछे की बात करते हैं, यहाँ कुछ स्पेस, AC vents और पार्सल ट्रे की बात करते हैं तो एज सच पार्सल ट्रे इसके अंदर नहीं मिलती है, आप लगवा सकते हैं। अभी आपको बूट दिखाता हूँ। बूट की बात करते हैं तो 433 लीटर के आसपास का इसके अंदर बूट स्पेस मिल जाता है कुछ इस तरीके का। अगर आप इसके ओवरऑल इसकी बात करते हैं इसके अंदर की स्पेस की, तो आपको एक स्पेयर व्हील भी मिल जाता है कुछ इस तरीके का, और सेम साइज़ का ही मिलेगा, 16 इंचज़ का ही। बाकी हेलोजन सेटअप में आपको यहाँ लाइट्स भी मिल जाती है। और ओवरऑल लुक गाड़ी की कुछ इस तरीके की आती है। और आपको कैसा लग रहा है इस गाड़ी के बारे में जानने में मुझे कमेंट करके बताओ। और ये गाड़ी अब ऐसी हो गई है पहले से ज़्यादा सेफ़ और पहले से ज़्यादा फ्यूल इफ़िशिएंट भी हो गई है। ये गाड़ी एक्चुअली में जो ग्रैंड विटारा हमारी आई है, लोग उसको ज़्यादातर वही कह रहे हैं कि यार बहुत ही ज़्यादा वो वैल्यू फॉर मनी है। लेकिन मेरे को ऐसा लगता है जो ग्रैंड विटारा है उसकी जो बिल्ड है मेरे को पर्सनली काफ़ी अच्छी नहीं लगती। एक बार मैं आपको बताना चाहूँगा क्यों नहीं अच्छी लगती, एक बार आप सुनो।
दो थर्ड आपने सुना, ये दो थर्ड आपको BMW जैसी गाड़ी में भी नहीं मिलता है। इस वजह से मेरे को क्रेटा बहुत ही अच्छी लगती है। क्रेटा का कोई भी वेरिएंट आप ले लें, सारा ही वैल्यू फॉर मनी है। मेरे हिसाब से अगर आप देखते हैं कि अगर आपका बजट अराउंड 12 से 13 लाख रुपए के आसपास का है तो ये गाड़ी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट रहेगी, क्योंकि इस गाड़ी में ओवरऑल सारी चीज़ें मिल जाती है। बस आपको एक अलॉय व्हील की कमी रहेगी, वो अलॉय व्हील आप कंपनी से लगवा सकते हैं या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लगवा सकते हैं। क्या कुछ 12 या 13 लाख में आपको क्या कुछ चीज़ें मिल जाती है, 4 डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, 6 एयरबैग मिल जाता है, शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, जो ORVM से एडजस्टमेंट के साथ मिलते हैं, फोल्ड नहीं होते हैं, लेकिन उसी के ऊपर LED दी हुई है, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, DRLs के साथ मिलती है और एक क्रेटा का ओवरऑल लुक मिलता है। और जो अगर आप इस गाड़ी को करीब से देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है, बहुत ही ज़्यादा स्टनिंग लगती है। आगे आपको ओवरऑल जो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स का सेटअप है वो मिल जाएगा, नीचे आपको इंडिकेटर का सेटअप मिल जाएगा, आगे आप ग्रिल देख सकते हैं कुछ इस तरीके की मिलेगी। और इंटीरियर में आपको एक म्यूज़िक सिस्टम मिल जाएगा और एक दमदार Engine मिल जाएगा, 1.5 सीसी के आसपास का इसका जो Engine है वो मिल जाएगा। तो एक बार बोनट खोलता हूँ और Engine की स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। जी मैंने creta ex petrol का हुड ओपन कर दिया है। तो हुड ओपन करते ही सबसे पहले मेरे को क्या फील हुआ, हुड काफ़ी ज़्यादा हैवी है और यहाँ इंसुलेशन प्रॉपर मिलती है। और जो हुड का जो साइज़ है ना, लिटरली बहुत ही ज़्यादा बड़ा लगता है मेरे को। एनीवेज आपको एक बार Engine स्पेसिफिकेशन बताता हूँ। तो Engine टाइप जो मिलता है आपको 1.5 MPI engine इसके अंदर मिल जाता है, पेट्रोल में है ये। और पावर की बात करते हैं, 115 PS की पावर निकाल के आपको देगा। और कैपेसिटी की बात करते हैं तो 1497 सीसी का ओवरऑल ये Engine मिल जाता है। सिलेंडर की बात करते हैं तो 4 सिलेंडर Engine मिल जाता है। और इसके अंदर वॉल्व कितने आते हैं पर सिलेंडर वॉल्व, इसके अंदर 4 वॉल्व आते हैं, क्योंकि 4 सिलेंडर है तो 4 वॉल्व एक्चुअली में आएंगे। और टॉर्क की बात करते हैं तो 144 Nm का ये टॉर्क प्रोड्यूस करके आपको देता है पेट्रोल में, है ना। और ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आपको मिलता है। और ये फ्रंट व्हील ड्राइव व्हीकल है और कुछ इस तरीके का ओवरऑल लुक मिलता है। कैसा लग रहा है आपको ओवरऑल Engine का जो पैकीनेस है? क्रेटा में पैकीनेस काफ़ी ज़्यादा बरकरार रहती है, कहीं से भी आपको अगर आप देखेंगे, इनफैक्ट होंडाई की कोई सी भी गाड़ी आप देखेंगे तो जो अंदर जो पैकीनेस है, खुला खुला गाड़ी के अंदर नहीं लगता है। Engine एक Engine की तरह लगता है, ऐसा नहीं लगता है खिलौना रख दिया है, ऐसा नहीं लगता है, ये एक प्रॉपर Engine की तरह लगता है। आप कहीं भी देखें तो कहीं भी ज़्यादा गैप नहीं दिखता, अंडर बॉडी नहीं दिखता, नीचे से जो भी आप देखेंगे तो वो ओवरऑल नहीं दिखता। जैसे कई गाड़ियों में होता है कि नीचे आर पार दिखता है, लेकिन इसमें नहीं दिखता है। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है और ये पैकीनेस बरकरार रहती है। बाकी कैसा लग रहा है? और ये BS6 norms के अराउंड ये हमारी गाड़ी आ रखी है। एथेनॉल जो हमारा नया फ्यूल बनने वाला है, नया फ्यूल हमारे साथ जो अभी सरकार देने वाली है, ये उस फ्यूल को ये गाड़ी सपोर्ट करेगी। तो अगर आप क्रेटा प्लान कर रहे थे और गाड़ी का आप सोच रहे थे कि यार फ्यूल चेंज होने वाला है तो मैं क्रेटा लूँगा तो फिर वो कैसे चलेगी, अब आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। अब आप क्रेटा ले सकते हैं बेफिक्र, क्योंकि Engine थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्की कर दिया है और थोड़ा सा ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट भी कर दिया है, है ना। तो जी ये कुछ ओवरऑल Engine स्पेसिफिकेशन था। मेरे अकॉर्डिंग creta EX variant काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। अगर आपका बजट अराउंड 11 से 13 लाख रुपए के अराउंड है तो मेरे हिसाब से ये गाड़ी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगी, क्योंकि ग्रैंड विटारा और हाई राइडर एक तो दोनों सेम गाड़ी है, और दूसरी चीज़ मेरे को ग्रैंड विटारा की कुछ खास बिल्ड क्वालिटी लगी नहीं। Build quality in the sense कि जो अगर आप डोर थर्ड सुनते हैं, एक जो प्लास्टिक क्वालिटी देखते हैं, या फिर ओवरऑल जो मटेरियल की क्वालिटी है वो आपको क्रेटा में ही मिलती है। तो मेरे हिसाब से क्रेटा आपको एक बार चेकआउट करनी चाहिए। तो जी कैसी लगी creta 2023 EX variant मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको गाड़ी जल्द से जल्द चाहिए तो मेरी ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में है, उस पर आप मेरे को मेल कर सकते हैं और मैं आपको गाड़ी जल्द से जल्द दिलाने की कोशिश करूँगा। और इसका ऑन रोड प्राइसिंग भी डिस्क्रिप्शन में है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको गाड़ी कैसी लगी। डिस्क्रिप्शन में ऑन रोड प्राइसिंग भी है, तो चेकआउट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching this video.